प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग ओंकारेश्वर में रविवार को बड़ा हादसा होते होते बच गया। बाँध की देखरेख करने वाले एचएसडीसी कंपनी ने सुबह 11 बजे ओंकारेश्वर बाँध से पानी छोड़ दिया। इससे नर्मदा नदी का जलस्तर एकाएक बढ़ गया। उस समय नदी में स्नान कर रहे तीस से श्रद्धालु मंझधार में फंस गए। उन्होंने नदी की चट्टानें पकड़कर अपनी जान बचाई। बाद में नाविक उन्हें बचाने गए। रस्सियों की मदद से उन्हें नाव में बिठाकर किनारे पर लाया गया। रविवार होने के कारण ओंकारेश्वर में काफी भीड़ थी। कंपनी ने भीड़ की परवाह न करते हुए ग्यारह बजे हूटर बजाया और पानी छोड़ दिया। दूसरे प्रदेशों से आए लोगों को हूटर की जानकारी नहीं थी, इससे वह समझ नहीं सके कि हूटर बजने के बाद बाँध का पानी नदी में छोड़ा जाएगा। वे नदी में नहाते रहे। जब अचानक बहाव तेज हो गया तो उनकी जान पर बनाई। नगर घाट पर तीस भक्त नदी में फंसे रहे। राहत की बात रही कि कोई नदी में नहीं बहा। दस मिनट के भीतर आठ नावों में फंसे लोगों को बाहर निकाला गया और इस तरह उनकी जान बच सकी। इस दौरान पुलिस प्रशासन की लापरवाही भी साफ नजर आई। घटना के प्रत्यक्षदर्शी रंजीत भावरिया ने बताया कि घटना सुबह 11 बजे की है। नदी में पानी कम होने के कारण कई लोग किनारे में पाँच पचास साठ मीटर अंदर तक स्नान करने चले रहते हैं। रविवार को भी ऐसा ही हुआ। बाँध का पानी छोड़े जाने से पानी का जलस्तर बढ़ गया। तीस से ज्यादा लोग नदी में फंसे थे। बचाओ बचाओ चिल्ला रहे थे। नाविक उन्हें किनारे पर लाए, तब जाकर के उनको राहत की सांस ली। ज्यादातर लोग गुजरात और महाराष्ट्र के हैं। रंजीत ने बताया कि हुटर के अलावे घाटों पर अनाउंसमेंट भी किया जाना चाहिए ताकि बाहर से आने वाले लोग भी बाँध से पानी छोड़े जाने पर सावधान हो सके। घाट पर कंपनी ने कोई चेतावनी बोर्ड भी नहीं लगाया है। Bureau report, CID news, Omkareshwar.